रात को दो बजे रिकॉर्डिंग करके और चार बजे तक उसकी वॉइस ओवर वगैरह करके सारा कुछ एडिट वगैरह, अगले दिन तक ऑफिस में मुझे थोड़ा थोड़ा ब्रेक मिलता था, तो एडिटिंग कर करके मैं तीन दिनों में एक वीडियो प्रोड्यूस करने की कोशिश करता था। तो मेरे पास में क्रिटिकल कंडीशन तब आई, मैंने उस मूवी को एडिट किया और एडिट करने के बाद क्लेम आया, और ऐसा एक बार नहीं, दो बार नहीं, टोटल छब्बीस टाइम्स क्लेम आया। हमारे टोटल अभी इंडिया में सत्रह चैनल्स यूट्यूब के रन कर रहे हैं, जिनमें से हमारे सेवन प्ले बटन्स तो आ चुके हैं, एक गोल्ड है और सिक्स सिल्वर बटन्स हैं।
ओके।
हमारी कोशिश ये है कि हम उन सेवनटीन के सेवनटीन चैनल्स पर बटन लेकर के आएँ, और जो मेन चैनल है Hitesh Nagar, उसके लिए डायमंड प्ले बटन की कोशिश चल रही है।
आप जब summary कर रहे हैं तब आप उसमें से जो भी अच्छी चीज़ें एनालाइज कर रहे हैं, समराइज कर रहे हैं, वो आप अपनी ऑडियंस को बता रहे हैं।
जी जी
वहीं पर एक और तबका इसी से निकल के आता है जो बोलता है बाहुबली में दो सौ पचपन गलतियां, है ना, इस फिल्म में इतनी गलतियां, मेहनत उनको भी उतनी ही करनी पड़ती है एग्जैक्टली जितनी आप करते होंगे, लेकिन आपने वो क्यों नहीं पकड़ा, वो जल्दी पॉपुलर हो जाता है।
एग्जैक्टली. जी जी। छोटी सी चीज़ और कहना चाहूँगा, join films जो कि वीरेंद्र सर का चैनल है, ऑलमोस्ट टू मिलियन के बिल्कुल नियर बाय है। तो मेरे भी सब्सक्राइबर्स जो इस वीडियो को देख रहे हैं, उनसे रिक्वेस्ट है कि सर का चैनल सब्सक्राइब करके टू मिलियन क्रॉस करवाना है।
Do you want to join films? Don't know how? Watch and subscribe now. JoinFilms YouTube channel for thousands of free video lessons on how to join films.
Hello friends, welcome to Filmy Funday join films dot com. मैं हूं आपका अपना virendra rathore और आप देख रहे हैं बॉलीवुड का Google join films YouTube channel, जहां बातें होती हैं फिल्मों की, फिल्मों से रिलेटेड वो बात होती है join films के चैनल पर। फिल्में इतनी हैं कि आप जितनी भी देखें उतनी कम है, लेकिन आप जितनी ज़्यादा फिल्में देखना चाहते हैं तो दिक्कत यह आती है कि कई फिल्में समझ में नहीं आती, कई फिल्मों के बारे में पता नहीं चल पाता कि कितना अच्छा अच्छा सिनेमा बन रहा है और आपके लिए अवेलेबल है। लेकिन जब वो अपनी ही भाषा में अवेलेबल हो जाए, कम समय में अवेलेबल हो जाए, तो फिर मज़ा ही आ जाता है। और ऐसी कोशिशें शुरू हो गई जब से कि डिजिटल वर्ल्ड आया है, यानी कि डिजिटल इंडिया, तब से यूट्यूब चैनल पर ऐसी फिल्म की समरीज आने लगी हैं कि आप वर्ल्ड सिनेमा एक साथ एक जगह पे देख सकते हैं, वो भी अपनी भाषा में। ऐसी एक कोशिश की है Hitesh Nagar ने। Hitesh Nagar चैनल है जिसमें कि मूवीज़ के समरीज आपको देखने को मिलते हैं। आप बहुत कम समय में पूरी फिल्म को समझ सकते हैं और अगर अच्छी लगे तो उसको पूरा देख भी सकते हैं। और सबसे बड़ी बात है कि आपकी भाषा में अवेलेबल है, तो मनोरंजन तो मनोरंजक तभी होता है जब वो अपनी भाषा में होता है। तो मेरे साथ है Hitesh Nagar.
बिल्कुल sir,
Welcome to Join Films.
thank you so much sir. First of all तो आपने हमें यहाँ पर बुलाया तो उसके लिए मैं तहे दिल से शुक्रगुजार हूँ। बेसिकली आपने शायद मेरा चैनल अभी चेकआउट किया हो, लेकिन मैं आपका चैनल पुराने काफ़ी, I think मुझे मोर देन वन ईयर हो चुका है मैं आपके channel को चेकआउट कर रहा हूँ।
Okay, हाँ,
और मैंने सोचा था कि मैं एक दिन तो कभी आपसे इंटरेक्शन करूँगा, और <laughs> आपका जब कॉल आया तो मैं एकदम कूद पड़ा कि चलो मौका मिल गया। तो भी
जो भी फिल्मों से जुड़ेगा या जुड़ने वाला होगा मैं उसको ढूंढ ही लूंगा।
<laughs> Thank you so much sir.
Okay, तो ये जो आ, वैसे तो आ, फिल्म ऐसी है जिससे कोई ये नहीं कह सकता कि फिल्में मुझे पसंद नहीं है।
जी बिल्कुल,
चाहे कोई बिजनेसमैन हो, अगर वो सफल है तो कहीं ना कहीं उसमें किसी ना किसी फिल्म का रोल होता ही होता है, किसी ना किसी कैरेक्टर का रोल होता है।
एब्सोल्युटली।
हम फिल्मों से कई बार बहुत ज़्यादा इंस्पिरेशन लेते हैं, मोटिवेट होते हैं।
जी जी जी
आ, तो ये जो फिल्म है लोगों को तो इंस्पायर करती है, आपको इस लेवल पे क्या इंस्पायर किया कि चैनल बनाने चल पड़े आप?
सर, एक्चुअली सीन ऐसा था कि मैं खुद भी एक मूवी लवर हूँ और जब पैंडमिक चल रहा था हमारा दो हज़ार बीस का, क्वारंटीन स्टार्ट हो चुका था, तो मोबाइल का डेटा मिलता था सिर्फ एक जी बी और मूवीज़ आप देखेंगे तो वो मोर देन वन जी बी में डाउनलोड होती है।
हम्म हम्म हम्म
तो हम जैसे मूवी लवर्स करें क्या, अब मूवी देखनी भी है, डेटा बचाना भी है और इसी के साथ साथ एंजॉयमेंट मतलब टाइम किल भी करना है।
हम्म हम्म
तो मैंने कुछ चैनल्स, मतलब मैं यूट्यूब यूँ ही स्क्रॉल करता था, मतलब आम पब्लिक की तरह पहले यूँ ही करता था। तो मैंने एक चैनल चेकआउट किया, तो उसमें एक यूट्यूबर वो मूवी एक्सप्लेन कर रहे थे।
हम्म
मुझे देखकर वो चीज़ इतनी इंस्पायर करी कि मतलब एक तो डेटा भी कम लग रहा है, मतलब आप ऑलमोस्ट फिफ्टी या फिर हंड्रेड मेगाबाइट में आप पूरी पूरी स्टोरी मतलब देख पा रहे हैं, समझ पा रहे हैं और ऊपर से आपको मज़ा भी आ रहा है, क्योंकि कुछ एक पार्ट मूवी का ऐसा होता है कि कई बार हमें समझ में नहीं आता है, उसके लिए या तो मूवी देखनी पड़ती है और या फिर अगर सब्सक्रिप्शन हो तो थोड़ा आगे पीछे करके देख सकते हैं, नहीं तो चैनल पर तो जब किस्मत होगी तब आएगी।
हम्म राइट, हाँ राइट राइट,
तो यही एक मन में था। लेकिन हाँ, इसमें गड़बड़ होती थी कई बार। क्रिएटर्स जो होते थे वो किसी एक सीरीज़ का एक पार्ट बना करके अदर पार्ट छोड़ दिया करते थे।
हम्म
जैसे फर्स्ट या सेकंड बना दिया और किसी सीरीज़ में अगर थर्ड या फोर्थ पार्ट है तो वो लीव कर दिया करते थे। तो मेरे मन में एक क्वेश्चन था कि अगर उन्होंने थर्ड और फोर्थ पार्ट छोड़ दिया तो मेरे मैं और मेरी जैसी कई और पब्लिक वो कैसे देखेगी।
हाँ राइट,
तो फिर मेरे दिमाग में आइडिया आया कि क्यों ना वो चीज़ मैं ट्राई करूँ। तो यहीं जहाँ पर गैप है उस गैप को फिल कर दिया जाए ताकि पब्लिक को वो चीज़ें मिले जो वो देखना चाहती है।
जहाँ पर गैप है उसी को फिल करूँ। हम्म राइट, तो उस तरह से शुरुआत हो गई।
जी हाँ, इस तरीके से शुरुआत हुई।
तो शुरुआत सोचना तो बड़ा आसान होता है Hitesh, लेकिन जब हम करने लग जाते हैं, जब इम्प्लीमेंट करते हैं, तब बहुत सारे चैलेंजेस आते हैं, बहुत सारी प्रॉब्लम आती है, कई बार छोड़ देने का मन भी करता है कि यार ये क्या पंगा ले लिया।
जी जी
तो वो क्या क्या इंसिडेंट रहे?
सर, ये आपने एकदम पॉइंट पकड़ा है। मैं आपको मेरे शुरुआत मेरा आपको पहला वीडियो में बताता हूँ।
हाँ।
मेरे पास में आईफोन सिक्स पड़ा था और माइक मेरे पास में था नहीं। मैं एक जनरल पब्लिक की तरह बस खाली जो मोबाइल का हेडफोन होता है उसको मुंह के पास रख के रिकॉर्ड कर रहा था। अब दिक्कत इस बात की थी कि पंद्रह मिनट से ज़्यादा की रिकॉर्डिंग हो जाने पर एडिटिंग में वो लैग करता था फ़ोन, क्योंकि पीसी उस टाइम पे था नहीं और हम एंथुजियास्ट नहीं थे कि हमें यही काम आगे करना है।
हम्म हम्म हाँ नहीं, हम्म
तो जो पहला वीडियो था उसे रिकॉर्ड करने में मुझे लगे तीन दिन, और उस जी जी और वो रिकॉर्डिंग थी थर्टी मिनट्स की।
हम्म हम्म तीन दिन रिकॉर्डिंग में सर। हम्म
हाँ, मेरा पहला वीडियो ज़्यादा लंबा बन गया था एक्साइटमेंट के चलते। तो रिकॉर्डिंग हुई तीन दिन में और फिर उसको एडिट करने में मुझे तीन दिन लग गए। और तीसरे दिन शाम को मेरी आंख से आंसू बह गया कि अब मैं शायद ये करूँगा नहीं, ये फर्स्ट एंड लास्ट ट्राई था और इसको मैं यहीं ख़त्म कर दूँगा।
हम्म
तो मेरी मम्मी ने मुझे समझाया कि अगर काम हाथ में उठाया तो पूरा कर, और फिर उसको पूरा किया।
हम्म
फिर दूसरे में पहले वाले की गलतियों को सुधार करके टाइम थोड़ा कम करने की कोशिश करी।
हम्म
मेरी मेरा फर्स्ट बैरियर था पंद्रह मिनट से कम की लेंथ, ताकि मोबाइल मेरा हैंग नहीं हो, छोटा मोबाइल था।
ओके
तो मैंने उस लेंथ को जैसे ही कम किया तो मुझे सेकंड में थोड़ी सी ईजीनेस आने लग गई। वो कहते हैं ना सर कि जब सीढ़ियों पर इंसान चढ़ता है तो हमेशा जो पहली सीढ़ी होती है वही सबसे ज़्यादा मुश्किल होती है। तो मेरे लिए वही सबसे ज़्यादा मुश्किल थी, और जैसे ही वो पार हो गई तो उसके बाद में अगली आने वाली सीढ़ियाँ फिर और ईजी होती गई, और फिर यहाँ से कारवां शुरू हो गया।
ओके। और अभी तक कितनी मूवीज़ को आप समराइज़ कर चुके हो?
More than three thousand.
Three thousand, मतलब तीन हज़ार फिल्में इन्होंने देख ली हैं।
जी
अब आप लोग को अगर इनसे ज़रा भी जलन हो रही है तो इनका चैनल जाके देख लो और फटाफट देख लो, क्योंकि इन्होंने मेहनत कर ली है। तो आप जाके देख सकते हो, उसको सब्सक्राइब कर सकते हो, ताकि आपको इस तरह की मूवीज़ का समरी देखने को मिले और आप ज़्यादा से ज़्यादा सिनेमा को एक्सप्लोर कर पाओ।
जी
जब मूवी हम देखते हैं तो हम इंस्पायर होते हैं, जैसे मैंने कहा शुरू में, लेकिन जब आप इतनी सारी मूवीज़ देखते हो तो हर मूवी क्या आपको कुछ सिखा जाती है, कुछ बता जाती है?
जी जी बिल्कुल सर, मैं किसी भी मूवी को एक ऑडियंस के नज़रिए से देखता ही नहीं। मैं हमेशा उसको एक डायरेक्टर विजन की तरफ से देखता हूँ कि एक डायरेक्टर ने उस मूवी के थ्रू ऑडियंस को क्या समझाने की या फिर क्या बताने की कोशिश करी है। क्योंकि कई बार एक ऑडियंस के नज़रिए से सिर्फ हम उसको एक मास एंटरटेनमेंट समझ करके छोड़ देते हैं, लेकिन कई बार एक हिडन मैसेज होता है जो कि मतलब समाज तक पहुंचना चाहिए या फिर एक आ, किसी हाई अथॉरिटी तक जाना चाहिए, तो वो चीज़ें कहीं छूट जाती है। तो मुझे जब मैं इस काम को करने लगा, गॉड ब्लेस, मुझे अच्छा मतलब काम इस तरीके का मिला कि मैं उन छुपी हुई गहराइयों को लोगों तक ईजिली डिलीवर कर सकूं।
okay.
तो हर मूवी में सर कुछ ना कुछ मैसेज तो होता ही है जो मुझे मिल जाता है और फिर मैं लोगों को बता देता हूँ।
ओके नॉर्मली मैं भी कहता हूँ अपने कई उसमें कि अच्छी फिल्म बनाओ तो भी उतनी मेहनत लगती है और बुरी फिल्म बनाओ तो भी उतनी ही मेहनत लगती है, और लोग बनाते हैं इसी कन्विक्शन के साथ कि वो अच्छी फिल्म बना रहे हैं।
बिल्कुल, एब्सोल्युटली। जी
वो क्या होगा वो तो ऑडियंस, जनता जनार्दन बाद में तय करती है। लेकिन आप जब समरी कर रहे हैं तब आप उसमें से जो भी अच्छी चीज़ें एनालाइज कर रहे हैं, समराइज कर रहे हैं, वो आप अपनी ऑडियंस को बता रहे हैं।
जी जी
वहीं पर एक और तबका इसी से निकल के आता है जो बोलता है बाहुबली में दो सौ पचपन गलतियाँ है ना, इस फिल्म में इतनी गलतियाँ, मेहनत उनको भी उतनी ही करनी पड़ती है एग्जैक्टली जितनी आप करते होंगे, लेकिन आपने वो क्यों नहीं पकड़ा, वो जल्दी पॉपुलर हो जाता है।
एग्जैक्टली। जी जी सर, अ, मैं इस काम को शुरू करना इसलिए चाहता था ताकि मुझ जैसे और लोगों की हेल्प हो सके। जो चीज़ें, जो कमियां मैंने महसूस करी, मैंने एक मूवी को देखते वक्त जब मुझे अगले पार्ट्स नहीं मिले, मैं बेचैन हो चुका था कि अगले पार्ट को मैं कहाँ ढूंढूं, कहाँ पर मिलेगा।
हम्म
तो जब ये चीज़ें मेरे मन में आने लगी तो गलतियाँ तो हो गई, पीछे और आ, उनको लाने की प्रेरणा वो आ गई आगे।
हाँ। हम्म
तो इन्हीं चीज़ों की वजह से मैंने इस लाइन को, मतलब मिस्टेक जो चीज़ें हैं, कमियां निकालना, उनको ना ढूंढ करके पिक्चर की बारीकियां जो कि निखर करके आती है जब हम एक्सप्लेन करते हैं उस चीज़ को, लोगों को सुनने में भी बड़ा मज़ा आता है।
हम्म
इनफैक्ट लोगों का कमेंट सेक्शन में ये कहना होता है कि सर मूवी देखने से ज़्यादा एक्सप्लेनेशन में हमें ज़्यादा इंजॉयमेंट आता है, और यही हमारी जीत है।
और ये आपकी जीत है, राइट। तो अब आप फुल टाइम यूट्यूबर बन चुके हैं, क्रिएटर बन चुके हैं।
<laughs> जी जी जी
और इससे पहले क्या करते थे आप?
सर, इससे पहले मैं लैंग्वेज एक्सपर्ट था, French, Spanish and Mandarin.
Okay.
मेरा पुणे के अंदर x D B S company में जॉब थी, तो वहाँ पर मेरी ईमिया मतलब कि जो ट्वेल्व टू नाइन होती है और फिर यू के यू एस जो शिफ्ट होती है वो नाइट शिफ्ट, तो शिफ्ट चेंज हो जाया करती थी।
हम्म हम्म
तो मैं पहले जॉब किया करता था और उसके बाद से जैसे ही पैंडमिक स्टार्ट हो गया तो ऑफिसेस तो सर डेढ़ दो साल के लिए बंद थे।
बंद है, हाँ।
तो मैंने एंटरटेनमेंट पर्पस को अपने अंदर ज़िंदा रखने के लिए कुछ नई कोशिश करी थी और आगे चल करके कभी मेरा पैशन बन गया वो मुझे भी नहीं पता चला, <laughs> प्रोफेशन भी बन गया।
हम्म और प्रोफेशन भी बन गया।
<laughs>
ओके, तो पहले तो शौक शौक में शुरू हुआ, लेकिन अब ये जब एक प्रोफेशन बन गया है तो अल्टीमेटली ये एक कमिटमेंट बन गया, अब रेगुलर हो गया कि आपको करना ही पड़ेगा अब।
जी बिल्कुल जी।
तो अब जो ये कंसिस्टेंसी है इसको बरकरार रखने के लिए आप क्या मेंटेन करते हो, किस तरह से प्लान करते हो?
अ, सर अगर मैं अपने प्रीवियस मतलब पास्ट की बात करूं तो उन दिनों में मुझे पाँच दिन लगते थे एक वीडियो प्रोड्यूस करने में, और आजकल अ, मैं खुद भी और मेरी टीम भी काम कर रही है तो हम एक दिन में पांच वीडियोस प्रोड्यूस करने की कोशिश करते हैं,
ओके, ग्रेट।
जिनमें सब कुछ शामिल है, scripting, video editing, audio editing, voice overs, digital marketing, uploading, scheduling, unlisting, वो सब कुछ उसमें काउंट होता है।
हम्म अच्छा, कहते हैं कि बड़ा ये ज़िंदगी जो है इत्तेफाकों से बनती है, और इत्तेफाक ये है कि एक तरफ जहाँ यूट्यूब बहुत ऊपर जा रहा था, जियो के आने के बाद ऑडियंस बढ़ रही थी, और वहीं पे ये आ गया लॉकडाउन आ गया, ऑडियंस भी आ गई, और तब बहुत सारे लोगों ने सोचा यार कि नाइन टू फाइव अब जॉब नहीं करना है, अब तो मुझे क्रिएटर बनना है, मेरे अंदर भी एक जज्बा है, मैं कुछ कर सकता हूँ।
जी जी हाँ जी।
बहुत सारे लोगों ने ऐसा सोचा, पर ज़्यादातर लोग नहीं कर पाए या कुछ पल चल के रुक गए। आप कैसे मेंटेन कर पाए और वो कैसे मेंटेन कर सकते थे, या आने वाले लोगों को कैसे मेंटेन करना चाहिए, आप क्या बोलोगे?
अ, इस पर एक सर छोटी सी स्टोरी मैं बताना चाहूँगा।
बिल्कुल बिल्कुल।
मैंने जब शुरुआत करी थी तो मैंने ये रखा था अपना एम कि जो लोग सीरीज़ को कंटिन्यू नहीं करते हैं, मुझे सीरीज़ को कंटिन्यू करना है, मतलब फ्रेंचाइजीज़ को उठाना है।
हम्म
तो अभी तक की जो वर्ल्ड की सबसे बड़ी फ्रेंचाइजी है that is M C U, Marvel Cinematic Universe, तो उसकी सेवनटीन्थ मूवी है थॉर रैग्नारॉक।
हम्म
ये जो मूवी थी इसमें जब मैं एडिटिंग इसे कर रहा था तो क्लेम आया, और उस टाइम पे मैं जॉब भी कर रहा था मैं साइमल्टेनियसली।
हम्म
उस टाइम मैं ऑलमोस्ट मैं करीब थर्टी एट वीडियोस बना चुका था। मतलब जॉब करने के बाद में घर पर आकर रात को दो बजे रिकॉर्डिंग करके और चार बजे तक उसकी वॉइस ओवर वगैरह करके सारा कुछ एडिट वगैरह, अगले दिन तक ऑफिस में मुझे थोड़ा थोड़ा ब्रेक मिलता था, तो एडिटिंग कर करके मैं तीन दिनों में एक वीडियो प्रोड्यूस करने की कोशिश करता था।
हम्म
तो मेरे पास में क्रिटिकल कंडीशन तब आई, मैंने उस मूवी को एडिट किया और एडिट करने के बाद क्लेम आया, और ऐसा एक बार नहीं, दो बार नहीं, टोटल छब्बीस टाइम्स क्लेम आया। तो यहाँ पर मैंने ये चीज़ सोची थी कि ये देखता हूँ मैं कि कब तक क्लेम देंगे, मैं हार नहीं मानूंगा।
हम्म ओके।
अगर मैं हार मान गया तो आज हिम्मत तोड़ दूंगा और ये सीरीज़ यहाँ पर छूट जाएगी और मैंने जिस चीज़ का कमिटमेंट किया था वो चीज़ वहीं पर रुक जाएगी।
हम्म
लेकिन वो रोकनी नहीं थी और कोशिश ये थी कि मैं क्या तिकड़म लगा के, क्या जुगाड़ लगा के कॉपीराइट क्लेम्स, स्ट्राइक्स, ब्लॉकिंग, इन सब से अपना पीछा छुड़वा सकूं।
हम्म
तो मैं हर रोज़ नई नई टेक्निक्स लगाता था, एडिटिंग जो स्टाइल रहती है उसको मैं इम्प्रूव करने की कोशिश करता था। तो वो मेरे लिए सबसे ज़्यादा चैलेंजिंग पार्ट था, जहाँ पर जब मैंने छब्बीस बार, मतलब एक मूवी को छब्बीस बार एडिट करके डाल दिया, तो अब मेरे लिए वो सबसे बड़ा जो बैरियर था वो क्लोज हो चुका था।
हम्म
अब उसके बाद एक दो बार जो आ जाते हैं क्लेम तो मैं उनको यूं यूं करके निपटा देता हूँ।
तो छब्बीस ऑप्शन में से ही कोई होता होगा।
हाँ <laughs> लेकिन लोग जो हैं, जो मतलब मेरे तरह के और भी जो क्रिएटर्स हैं, जैसे उन्हें एक या दो या थर्ड क्लेम तक आ जाता है तो उन्हें ये लगता है कि ये मूवी जा ही नहीं सकती है, इस मूवी को सामने से ही प्रिवेंट कर दिया गया है, अब हमें इस हम इसे एडिट करके अपलोड नहीं कर सकते।
<laughs> हम्म हम्म ओके। हम्म हम्म
तो यही रीज़न है कि हिम्मत हार जाने का, कि वो तीन के बाद चौथी बार ट्राई नहीं करते।
हम्म
और यही शायद मेरा रीज़न था कि मैं उसको <laughs> रिपीटेशन में डाल डाल के अपनी कुछ टेक्निक्स लगा लगा के उसको आगे बढ़ गया।
हम्म।
तो
तो Hitesh, ऐसा तो रहा नहीं होगा कि अचानक ये लॉकडाउन आया और लग, आपने सोचा कि मुझे इस तरह का क्रिएटर बनना है। कहीं ना कहीं जो आर्टिस्टिक फॉर्म होता है, जो इनर वॉइस होती है एक आर्टिस्ट की, वो शुरू से ही उसके पीछे लगी रहती है।
जी जी जी
तो क्या ये ऐसा शुरू से था? क्योंकि वो जो एक होता है ना बागीपन होता है एक आर्टिस्ट का, वो रहता तो शुरू से ही है, वो भले ज़रूरत के हिसाब से आगे पीछे हो जाए, तो वो था शुरू से या ये अचानक हुआ?
जी जी बिल्कुल सही कहा सर। सर मैं अपने कॉलेज टाइम में मतलब एंकरिंग वगैरह किया करता था, होस्टिंग किया करता था। तो उन दिनों में एक हम मैं अजमेर से बिलोंग करता हूँ, राजस्थान अजमेर से।
ओके।
तो उन दिनों अजमेर में एक नया न्यूज़ चैनल लॉन्च हुआ था, उसका नाम था न्यूज़ ट्वेंटी वन अजमेर।
हम्म
उन्हें एक नए चेहरे की तलाश थी और मुझे नए काम की तलाश थी।
हम्म
तो हम दोनों कहीं ना कहीं टकरा गए, क्योंकि मेरे फादर एडवोकेट हैं और न्यूज़ फील्ड मतलब आमने सामने होते ही रहते हैं, तो कहीं ना कहीं कनेक्शन हो गया और मुझे वहाँ मौका मिल गया।
हम्म
हालांकि पापा ने जैक नहीं लगाई थी, लेकिन हाँ कांटेक्ट कहीं ना कहीं लग गए थे।
हाँ लगे।
तो वहाँ पर मैंने ऑलमोस्ट अपना एक साल बीइंग अ न्यूज़ एंकर दिया। पूरे एक साल तक मेरा काम खाली आधा घंटे का ही रहता था।
हम्म
मैं जाता था, कोट पैंट पहनता था, साढ़े सात बजे न्यूज़ रीड करता था, आठ बजे वो चीज़ ऑन एयर हो जाया करती थी।
राइट।
तो हिंदी की जो पकड़ थी, शब्दों में जो ठहराव था, बात करने का जो एक जो एक्सेंट था, वो उन्होंने सिखाया।
वो वहाँ। हम्म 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 ओके।
तो सीखा हुआ था दो हज़ार सोलह में, लेकिन काम आया लॉकडाउन के बाद।
हम्म अभी Okay okay great.
जी
तो जब आज की डेट में पहले आप ना ऑडियंस को ढूंढते थे कि मैं ऑडियंस के हिसाब से बनाऊं, अब वो भी समय आ गया होगा जब ऑडियंस बताती होगी कि Hitesh भैया ये बनाओ।
जी, ये तो डेली चलता है।
डेली चलता है।
डेली के ऑलमोस्ट पाँच से छः हज़ार कमेंट्स आते हैं, जहाँ पर हर कोई अपनी पसंद की मूवी देखना चाहता है।
हाँ।
तो उनके लिए सोल्यूशन ये निकाला था हमारी, मतलब मैंने और हमारी टीम ने, कि क्यों ना एक ऑडेक्स लिस्ट स्टार्ट करी जाए। ऑडेक्स यानी कि ऑन डिमांड एक्सप्लेनेशन, जहाँ पर उन मूवीज़ को हम लाएंगे जो पब्लिक हैवीली डिमांड कर रही है।
ओके। हम्म हम्म
हम कमेंट सेक्शन में एक हैशटैग ऑडेक्स करके उन मूवीज़ का नाम पूछा करते थे, और जिस मूवी को भी मतलब मोर देन थाउजेंड टाइम्स हमारे पास रिक्वेस्ट आ जाया करती थी, तो फिर हम कोशिश करते थे कि उस मूवी को हम लेकर के आएँ।
हम्म Okay great. तो मतलब उसमें भी आपने ऑडियंस का पार्टिसिपेशन शुरू कर दिया।
जी जी
अब जो है ये जो जर्नी है ये कहाँ तक जाने वाली है और क्या क्या नया होने वाला है इसमें?
सर, अभी हाँ, हमारी जो हमारी पूरी टीम है, हमारे टोटल अभी इंडिया में सेवनटीन चैनल्स यूट्यूब के रन कर रहे हैं, जिनमें से हमारे सेवन प्ले बटन्स तो आ चुके हैं, एक गोल्ड है और सिक्स सिल्वर बटन्स हैं।
ओके। हम्म
हमारी कोशिश ये है कि हम उन सेवनटीन के सेवनटीन चैनल्स पर बटन लेकर के आएँ, और जो मेन चैनल है Hitesh Nagar, उसके लिए डायमंड प्ले बटन की कोशिश चल रही है।
ओके, मतलब आपने यूट्यूब में क्रिएटर्स का भी एक कॉर्पोरेट बना दिया पूरा पूरा, उसमें भी फ्रेंचाइजी मॉडल ढूंढ रहे हैं, उसमें भी ब्रांचेस बना रहे हैं।
इस ये ये मैंने सर बनाया नहीं था।
हाँ।
शुरुआती दौर में जब मैंने काम स्टार्ट किया था तो इंस्टा पर, हाँ, मैं जो मेरी फील्ड में जो ऑलरेडी पुराने हैं जो क्रिएटर्स, मैं उनसे पूछा करता था तो कोई मुझे रिप्लाई नहीं करता था।
<laughs>
मैं पूछता था सर वॉइस ओवर कैसे किया जाए, सर एडिटिंग कैसे करी जाए, सर यूट्यूब में क्या एल्गोरिदम पर क्या टेक्निक्स अपनानी है, तो कोई भी रिप्लाई करता नहीं था।
हम्म
मैंने almost more than thousand creators को इंस्टा पर डी एम करे और मेल भी भेजे, लेकिन एक का भी रिप्लाई नहीं आया। उसके बाद में जब मैं हल्का सा मतलब मुझे जब पुश मिला तो मैंने कसम खाई कि चाहे भले कोई एक सब्सक्राइबर वाला भी क्यों ना हो, अगर हेल्प मांगेगा तो हेल्प मिलेगी।
ओके।
हैरी पॉटर मूवी में जो डम्बलडोर है उनका ये डायलॉग है, मदद मांगने वाले को मदद ज़रूर मिलेगी यहाँ पर।
हाँ, और आप वो करने को तैयार हैं।
और उनमें से कुछ बच्चे ऐसे थे जो कि मतलब कुछ बार्बर थे, किन्हीं के पेरेंट्स नहीं थे, उन्हें जॉब की सख्त ज़रूरत थी, काम कहीं मिल नहीं रहा था, ऑफिसेज बंद थे। तो उन्होंने कहा कि सर आप हमें काम सिखा दीजिए, हम आपके लिए काम करेंगे। Then I thought कि क्यों ना थोड़ा इस मतलब एक्सपेंड किया जाए। तो वही लोग हैं आज जो टीम में, और उन्हीं की वजह से आज चैनल चल रहे हैं।
हम्म ओके ओके ग्रेट Hitesh, बहुत अच्छा लगा आपसे बात करके।
Thank you so much sir.
आ, आप इसी तरह से और ज़्यादा से ज़्यादा मूवीज़ को, series को लेकर आएँ ताकि ऑडियंस को एक नया नज़रिया भी मिले, क्योंकि उसमें कहीं ना कहीं आपका भी एक एनालाइजेशन जाता होगा आपका भी एक थॉट जाता होगा, परसेप्शन जाता होगा, वो भी लोगों को अच्छा लगता है, तभी वो आपके चैनल से इतने जुड़े हुए हैं।
Ji जी। बिल्कुल sir, thank you so much sir, thank you so much sir.
Thanks a lot, thank you very much. Okay, तो मेरे साथ थे Hitesh Nagar. बहुत अच्छी बातें निकल कर सामने आई, आपके लिए कंक्लूड कर देता हूँ हमेशा की तरह। पहली बात तो ये है कि अगर आप कोई भी काम करना चाहते हैं तो रुकावट तो आएगी। सक्सेसफुल में और फेलियर में बस यही फ़र्क होता है कि फेलियर कुछ रुकावटों के बाद रुक जाता है और सक्सेसफुल रुकता नहीं है। आप सभी ज़िंदगी में कुछ एक्स्ट्रा चाहते हैं, एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी बनना चाहते हैं, एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी आइडेंटिटी चाहते हैं, एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी पहचान चाहते हैं, उसके लिए कुछ एक्स्ट्रा करना पड़ेगा। जैसे Hitesh ने किया कि अपनी जॉब भी करते रहे और एक्स्ट्रा टाइम निकाला और वीडियो पे भी काम करते रहे। और ऑडियंस का ध्यान आपको रखना पड़ेगा, जो आपके चाहे कस्टमर हो, ऑडियंस हो, जो भी हैं, उनका आपको ध्यान रखना पड़ेगा कि वो आपसे चाहते क्या है। वो जो चाहते हैं अगर वो आप उनको दे देंगे तो आपको वो मिल जाएगा जो आप चाहते हैं। आपने इस वीडियो से क्या सीखा, क्या समझा, मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। जाके Hitesh Nagar चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको नई नई मूवीज़ का एक एनालाइजेशन देखने को मिले, एक बहुत सारा सिनेमा देखने को मिले, क्योंकि अब वर्ल्ड आ गया है कि हम सब एक दूसरे की चीज़ों को देखें, सराहें, एक दूसरे आर्टिस्ट को पसंद करें, उनकी चीज़ों को देखें। अगले वीडियो में फिर से मिलता हूँ, तब तक के लिए देखते रहिए, सीखते रहिए, जमे रहिए। All the very best.
Actor बनने का सबसे आसान तरीका award winning acting guru Virendra Rathore का best seller acting method switch on switch off acting method है। इस कोर्स से सीखकर आप भी कुछ ही दिनों में एक बेहतरीन एक्टर बन सकते हैं, जिसे साबित करते हैं इसके अमेजिंग अमेजॉन और गूगल के ratings and reviews. Switch on switch off acting method अभी तक का सबसे सरल और प्रभावी मेथड है, जो आपके समय और महंगी फीस दोनों को बचाता है। Switch on switch off acting method course book आपको Amazon, Flipkart, JoinFilms website पर अवेलेबल है।